हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो कर्मचारियों, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए मैं एक ही बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आया हूँ। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये खबर है आप सभी के लिए। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक, और अगर चैनल में पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ऐसी ही न्यूज़ इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स के लिए। साथ ही साथ आप हमारे नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को ज़रूर दबाइए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस को, वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएंगे और आप हमारी वीडियोस के जो नोटिफिकेशन कंटिन्यू आपके मोबाइल या आपके लैपटॉप पर आते रहेंगे। चलिए लेकर चलते हैं आपको सीधा उस खबर पर। जी हाँ, DA में हाइक होने वाला है, साथ ही साथ 18 महीने के बकाये पर भी बड़ा अपडेट है। अगर केंद्रीय कर्मचारियों को जल्द से जल्द सरकार जो है बड़ी सौगात दे सकती है। केंद्रीय कर्मचारियों के महंगाई भत्ते यानी DA में जल्द बढ़ोतरी हो सकती है। इसके साथ ही साथ जो है 18 महीने के बकाया DA एरियर पर भी बड़ा ऐलान किया जा सकता है। अगर ऐसा हुआ तो न केवल केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी बल्कि एरियर मिलने से भी काफ़ी बड़ी राहत मिलेगी। मीडिया खबरों की अगर माने तो केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों को अट्ठारह महीने का अभी जो है DA का एरियर नहीं दिया है। कर्मचारी लंबे समय से जो पेंडिंग DA है उसकी भुगतान की मांग कर रहे हैं। ऐसे में अगर सरकार बकाये यानी कि जो पेंडिंग DA है उसका भुगतान कर देती है तो कर्मचारियों को बहुत बड़ी राहत मिल सकती है। कर्मचारी लंबे अरसे से DA एरियर के अटके हुए पैसों की मांग कर रहे हैं। माना जा रहा है कि 26 जनवरी के आसपास जो एक वीक होगा सरकार उस पर फैसला ले सकती है। मीडिया में ऐसी खबरें आ रही हैं जिनके बाद केंद्रीय कर्मचारियों को एक मुश्त महंगाई भत्ते का भुगतान किया जा सकता है। सीधा सीधा होगा 2 लाख का फायदा अगर सरकार ऐसा करती है तो। केंद्र सरकार ने फैसला ले लिया है तो फैसला अगर ऐसा लिया है तो केंद्रीय कर्मचारियों को 2 लाख रुपए तक का फायदा होने की उम्मीद है। लेवल 1 के कर्मचारियों का DA एरियर ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये से लेकर सैंतीस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये तक है। वहीं लेवल 13 और लेवल 14 के लिए पैसा जोड़ा जाए तो कर्मचारियों को DA एरियर का एक लाख चवालीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर दो लाख अट्ठारह हज़ार दो सौ रुपये तक का भुगतान किया जा सकता है। अब जो बड़ी खबर है वो है कि DA एरियर पर जल्द बातचीत होने वाली है। National council of JCM, department of personnel and training और वित्त मंत्रालय के बीच इस सिलसिले में कई दौर की बातचीत भी हो चुकी है। हालांकि अभी तक कोई फैसला नहीं लिया जा सका है। माना जा रहा है कि अगले कुछ दिनों में कैबिनेट सेक्रेटरी के साथ इस मसले पर एक बड़ी बैठक हो सकती है। National council of joint consultative machinery JCM ने सरकार के सामने एक डिमांड रखी है कि DA की बहाली करते समय 18 महीने के लटके हुए DA एरियर पर भी वन टाइम सेटलमेंट किया जाना चाहिए। अगर सरकार इसे हरी हरी झंडी दे देती है तो कर्मचारियों के खाते में इस साल मोटी रकम आ सकती है। National council of joint consultative machinery JCM के सचिव स्टाफ साइड मिस्टर शिव गोपाल मिश्रा का कहना है कि अगर लेवल एक कर्मचारियों की बात करें तो DA पर बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा, साथ ही साथ जो अदर पे लेवल्स है उन पर भी बात बढ़ेगा। आपको बता दें कि 18 महीने के एरियर का मामला जो है सरकार तक पहुंच गया है। एरियर भुगतान को लेकर भारतीय पेंशन भोगी मंच ने सरकार को भी चिट्ठी लिखी है। प्रधानमंत्री से बीएमएस ने भी अपील की है कि वे इस मामले में हस्तक्षेप करें और वित्त मंत्रालय को 1 जनवरी 2020 से 30 जून 2021 के बीच रोके गए DA डीआर के एरियर को जल्द जारी करने का निर्देश करें। तो आप देख सकते हैं इसमें बड़ी खबर थी, सरकार तक मामला पहुंच गया है। आगे जो है कैबिनेट सेक्रेटरी की मीटिंग भी हो सकती है, जिसमें JCM, department of personnel training और फाइनेंस मिनिस्ट्री के बीच में जो अधिकारी है उस पर इस मसले पर बात हो सकती है। जो भी अपडेट आएगा हम आपको जरूर बताएंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करेगा, शेयर सभी के साथ करिएगा। ऐसी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.